नमस्कार दर्शकों, मैं हूँ प्रत्या, आप मुझे देख रहे MNS News Live पर खबरों की और रूत करने से पहले मैं आपको बता दू कि हम वही खबरे आपको दिखाते हैं जो आपको जानना जरूरी है क्योंकि सच जरूरी है बारिश की वज़े से सिर्फ 13 ओर के खेल के बाद रद हुआ पहला वंडे भारत और वेस्ट इंडिज की टीमों के बीच भुरुवार को प्रोविडन स्टेडियम में खेला गया पहला वंडे मैच बारिश की कारण रद कर दिया गया है तीन मैचों की वंडे सिर्फ का पहला मैस तर जो तेरा ओर ही चल सका और भारी वारिश की फेट चड़ गया वेस्ट इंडिज एके खिलाब दोराश तक जड़ शुपमन गिल ने पेश किया टेस्ट टीम के लिए दावा भारत ने युवा बल्लेबाज शुपमन गिल ने गुरुवार को इडिया एकी ओर से खेलते हुए वेस्ट इंडिज एके खिलाब चार जिवसिय अनादिकारी टेस्ट मैच में दमागा कर दिया गिल ने न केवल शांदार 12 शन तक जड़कर अपनी टीम को परिशानी से निकाला बल्कि पाच्वे विकेट के लिए हनुमान विहारी के साथ 315 रंग की नाबाज साजिदारी भी की कश्मिर में क्रिकेट एकेडमी खोल यूगा क्रिकेटर को तयार करेंगे MS धोनी भार्तिय क्रिकेट टीम के कप्तन और भार्तिय सेना में लेटरनर करनर की उपाधी पाच चुके मायंदर सिंग धोनी अब कश्मिर की तरक्की के लिए एक बड़ा कदम उठाने जा रहे है दिगज कप्तन जम्मु शेत्रों में एक क्रिकेट एकेडमी खोलना चाते है जिससे कि वहाँ पर मौझूद क्रिकेटिंग टैलेट को उपारा जा सके जो आगे चल कर देश के काम आ सके MNS News Like की खबरे देखने के लिए आज ही Play Store से MNS India आप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद